हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-08 का यूनिट 4 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे क्या टॉपिक्स बन सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं और क्वेश्चंस के पैटर्न क्या होंगे, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये एक शॉर्ट वीडियो होने वाली है, इससे आप सेलेक्टिव स्टडी कर पाओगे। एग्जाम आपका 8-9 दिसंबर से स्टार्ट है ऑलमोस्ट, ठीक है, और आपके पास टाइम कम है, आज 22 नवंबर हो गया, ठीक है। तो इतने कम टाइम पीरियड में अगर आपको पता हो कि इस चैप्टर में सिर्फ हमें यही पढ़ना है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा टाइम सेवर होगा, ठीक है, आप टाइम को बचा पाओगे और ईजिली कवर कर पाओगे अपने सिलेबस को। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है आप सभी Students के लिए, और भी पूरे यूनिट्स की मैंने वीडियो धीरे धीरे बना रहा हूँ, ठीक है, पीछे की यूनिट्स भी देखें जिससे आपको बेनिफिट हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूनिट 4, जिसके अंदर में दोस्तों हम बात करेंगे पर्यावरण के वी विनियोग और अन्य प्रकार, ठीक है। पर्यावरण के अन्य प्रकार कौन कौन से हैं? नॉर्मली हम क्या बात करते हैं पर्यावरण के बारे में, अभी तक हमने जो बात किया ऊपर में कृषि के बारे में बात किया, समाज के बारे में बात किया, पशुओं के बारे में बात किया कि किस तरह से चीज़ें चल रही हैं, ठीक है, पशुपालन समाज क्या था, ठीक है, कृषि व्यवस्था किस प्रकार की थी, नदी घाटी क्या थी, ये सारी चीज़ों के हमने बारे में बात किया। पर जो अन्य प्रकार के जो पर्यावरण है उसके विनियोग है उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो क्या आता है, सबसे पहले आता है ऊर्जा के संसाधन। यहाँ पे ऊर्जा के संसाधन से आपका जो अर्थ है, जो आप सोच रहे होगे, I hope so आप गलत सोच रहे होगे अगर आपने इस चैप्टर के बारे में नहीं पढ़ा है तब तक। जैसे मैंने स्टार्टिंग में जब पढ़ा तो मुझे लगा ऊर्जा के स्रोत से मतलब क्या, इलेक्ट्रिसिटी, बिजली, ठीक है, जो पावर होता है उसके बारे में मैंने समझा पहले। पर जब मैंने इस चैप्टर को पढ़ा तो यहाँ पे इसका मतलब ये है ही नहीं। देखो, मैं आपसे बात कर रहा हूँ अभी, मैं अर्ली इन द मॉर्निंग उठकर मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, बात कर रहा हूँ आपसे, तो मेरा ऊर्जा का स्रोत क्या है, मतलब मेरे अंदर एनर्जी है ना, तब मैं कर रहा हूँ ना, नहीं तो इस मौसम में सुबह सुबह उठकर बोलना बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है, ठीक है, गले की प्रॉब्लम रहती है अक्सर, ठीक है। आप मेरी वीडियो देख रहे हो, आप वीडियो से अपनी स्टडी कर रहे हो, तो आपका ऊर्जा का स्रोत मतलब अंदर से एनर्जी है ना, तो जो अंदर से जो एनर्जी होती है ना उसको यहाँ पे ऊर्जा के तौर पर दिखाया गया है। तो स्टार्टिंग में यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनकर आता है इस चैप्टर के अंदर में, का ऊर्जा का उपयोग किस प्रकार से हुआ, ठीक है, ऊर्जा का उपयोग, ठीक है, और उसके स्रोत क्या है उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। अब देखो, क्वेश्चन को आप इस तरीके से समझो कि स्टार्टिंग में जो मानव था, ठीक है, जो मानव था स्टार्टिंग में, उसका ऊर्जा का स्रोत किस तरह से, वो अपना जीवन व्यापन के लिए किस तरह से एनर्जी इकट्ठा करता था उसके बारे में बात कर रहा है। तो सबसे पहले वो क्या करता था, शिकार करता था। पहले स्टार्टिंग में तो शिकार पे ही निर्भर था, शिकार करता था या फिर वो क्या करता था, संग्रहण करता था, संग्रहण के ऊपर में वो निर्भर था, ठीक है। तो ये उसके ऊर्जा के स्रोत के तौर पर दिखे। धीरे धीरे क्या हुआ, विकसित हुआ समाज। फिर उसने क्या किया, पशुओं को पालना शुरू किया, ठीक है। तो उसने पशुओं के ऊपर में, पशुधन के ऊपर में अपना ऊर्जा का स्रोत कायम कर दिया, ठीक है। तो पशुओं के ऊपर निर्भरता, मारा खाया, उसको रह गया, दूध वूध पी लिया, उससे उसका ऊर्जा बना रह रहा है, ठीक है। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, कृषि की ओर विकसित हुआ। तो जैसे स्टार्टिंग में ना, जब लोगों के पास जानकारी नहीं थी तो ऊर्जा के स्रोत की निर्भरता भी कम थी, उसका उपयोग भी कम था। पर जब वो कृषि समाज की ओर विकसित हुआ, कृषि की ओर जाने लगा, कृषि को जानने लगा, कृषि करने लगा, तो ऊर्जा का जो मांग थी वो कई गुना बढ़ गई। ठीक है, ऊर्जा का मांग बढ़ गई और अलग अलग तरह से उसका उपयोग किया जाने लगा। यहाँ पे ऊर्जा से पावर की बात नहीं कर रहे, इलेक्ट्रिसिटी की बात नहीं कर रहे, इंटरनल जो एनर्जी होती है उसके बारे में बात की जा रही है। ठीक है, जैसे कई बार कहते हैं यार मैं तो थक गया, थक गए क्यों? क्योंकि आपकी एनर्जी खत्म हो गई। तो उस एनर्जी की बात की जा रही है जो इंटरनली है। कई बार होता है ना कि यार सर हिस्ट्री बोरिंग है, हिस्ट्री बोरिंग क्यों लग रही है? आप स्टार्टिंग करोगे तो स्टार्टिंग के कुछ टाइम पीरियड तक आपको इंटरेस्टिंग लगती है, पर कुछ टाइम बाद ही आपको नींद आने लगती है, बोरिंग लगती है। क्यों? क्योंकि आपकी एनर्जी वहाँ पे खत्म हो गई, आप इंटरेस्ट नहीं ले पा रहे, तो इंटरेस्ट क्या आपकी एनर्जी है, इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो। ठीक है, तो ऊर्जा का उपयोग किस प्रकार से हुआ, उसके स्रोत क्या है, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करने हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, जो मैंने लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की वीडियो बनाई थी mhi 08 का और बाकी सभी का, तो उसमें एम एच आई एट वाले में कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हो रखा था। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जिसके अंदर में हम बात करते हैं जल संसाधन। देखो, हमें विकसित होना है तो जल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है और कई सारे जो फिलॉसफी हैं जो आज के समय में करंट में जो राजनीतिक विशेषज्ञ है, ठीक है, या फिर अंतर्राष्ट्रीय जो राजनीति के अंदर में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, उनका मानना ये है कि अगला अगर वर्ल्ड वॉर हुआ कभी तो वो जल के ऊपर में होगा, पानी को लेकर होगा। ठीक है, जल विवाद बहुत बड़े विवाद के तौर पे देखा जाता है। तो सबसे पहला आता है कि जल संरक्षण की तकनीक क्या है, यहाँ पे जल को हम कैसे संरक्षित कर सकते हैं, उसको लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है, जल संरक्षण की तकनीक के किस प्रकार की है। और पूर्व आधुनिक काल में, जब मतलब आधुनिक काल शुरू नहीं हुआ उससे पहले जल संरक्षण की तकनीक क्या थी। आपको इस क्वेश्चन को कई सेगमेंट में पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, जैसे मान लो पुराने टाइम में, ठीक है, औपनिवेशिक काल से पहले जल संरक्षण की तकनीक किस प्रकार थी, आधुनिक काल से पहले जल संरक्षण की तकनीक क्या थी, आधुनिक काल के अंदर में जल संरक्षण की तकनीक क्या थी। इस तरह से आपको कई सारे सेगमेंट में इस क्वेश्चन का आंसर पढ़ना पड़ेगा। जल संरक्षण के लिए क्या होता था, जैसे वर्षा जो हो रही है, वर्षा जल का संग्रहण किया जाए, ठीक है, साथ साथ में क्या किया जाए, नदी नाल, नदी वदी में से जो अलग से कुंड उंड बनाए जाए, तालाब बनाए जाए, ठीक है, या फिर नहर बनाए जाए, उनका निर्माण किया जाए, कुओं का निर्माण किया जाए, ठीक है, जल जो भूमिगत जल है उसका लेवल बढ़े उसके लिए उपाय किया जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं जो जल संरक्षण का लिए कार्य करती हैं। ठीक है, तो उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। ठीक है, इस चैप्टर को आपको पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और ये अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं और एग्जाम में अक्सर पुटअप किए जाते हैं। तेरहवां क्वेश्चन आपका आएगा वन संसाधन के ऊपर में। अब देखो, जंगलों पे निर्भरता, वन पे निर्भरता बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने के लिए मिलती है स्टार्टिंग से हमारे भारत के अंदर में और भी बहुत सारी जगहों पे। तो वनों का किस तरह से मतलब विनाश किया गया, किस तरह से उसका उपयोग किया गया, उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है कि वन संसाधन है क्या। तो वन संसाधन मतलब क्या, उसमें से लकड़ी लेना, पेड़ पौधे सारे वन संसाधन के तौर पे देखे जाते हैं। तो उसके वनों का बदलते अवबोधन के बारे में बात किया जाएगा, किस तरह से उसका विनाश किया गया उसके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। तो सबसे पहले आपको पढ़ना होगा वन संसाधन है क्या, किस प्रकार से इसका उपयोग था, किस तरह से इसका अवबोधन हुआ, वो सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ने के लिए आएंगी और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इस चैप्टर के अंदर में बनेगा। इवन दो इस पूरे यूनिट को आपको ध्यान से पढ़ना है जिससे अच्छे अच्छे टॉपिक्स यहाँ पे बन सके।
चैप्टर नंबर 14 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आता है धातु तथा खनिज के बारे में। कुछ खास टॉपिक्स नहीं है, नॉर्मली यहाँ पे आ जाएगा कि धातु के जब आया, धातु आ गया तो धातु के बाद जीवन व्यापन के ऊपर में क्या प्रभाव पड़ा। धातु मतलब क्या, जैसे तांबे लोहे का उपयोग जब किया जाने लगा तो उसके बाद जीवन व्यापन पे क्या असर पड़ा, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। देखो अब लोहे के आने से पहले लोग जो थे वो क्या करते थे, कृषि के लिए पत्थरों का उपयोग करते थे, औजार पत्थरों से बनाया करते थे। पर जब धातु आया, लोहा आया, तो लोहे का औजार बनाया जाने लगा और वो ज़्यादा स्टेबल था, ज़्यादा अच्छे तरीके से वर्क कर सकता था, ठीक है, ज़्यादा धारदार बन रहे थे। तो किस तरीके से परिवर्तन आया जीवन व्यापन के अंदर में, वो आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। तो इस पूरे यूनिट के अंदर में हमें यही पढ़ना था, ये यूनिट यहीं पर ख़त्म होता है। बट आप सभी Students के लिए जो भी वीडियोस देख रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए एक सजेशन रहेगा कि अगर आप MA History के स्टूडेंट हैं और अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, तो एम ए जो MA History आपका mhi 01 से लेके mhi 010 तक के सभी सब्जेक्ट की वीडियो मैंने बना रखी है, उसको जरूर देखिए, जिसके अंदर में आपको लास्ट 5 ईयर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो दिखेगी और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस दिख जाएंगी, तो उसको जरूर देखें जिससे आपका सिलेबस कवर हो, अच्छे नंबर ला सके। एंड एक सजेशन आप सभी Students के लिए और रहेगा कि MA History के अगर आप क्लासेस लेना चाहते हैं, पेड क्लासेस, तो आप ले सकते हैं बाहर से, बट वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है, बहुत सारे Students होंगे जो पे नहीं कर पाएंगे। तो आपको जो फ्री में मिल रहा है, जो मैं आपको दे रहा हूँ, उसका आप वैल्यू समझिए। और आपके लिए अगर ये वीडियो कहीं भी वैल्यूबल लगती है 0.1% भी, तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करें, जिससे उनका भी बेनिफिट हो। क्योंकि मैं खुद बाहर क्लासेस ले चुका हूँ, मैं भी एक MA History का स्टूडेंट रह चुका हूँ, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है। 2-4 क्लास के बाद ना आप बोलोगे रहने दो भैया, बहुत पढ़ लिया MA History, वापस से आते हैं यूट्यूब पे। तो उसकी वैल्यू को समझिए अगर कोई आपको दे रहा है तो। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर कोई डाउट हो, कंफ्यूजन हो, डिस्क्रिप्शन में जाइए, सभी Social Media platform के लिंक है, वहाँ से भी अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं मुझसे डायरेक्टली जुड़कर। तो bye bye, take care, all the best.